ऑज लोगों ने लास्त लेक्टर में laws of reflection में तो इस नंहें हो गया जिए कि डूसरा हम लोगों नहीं देखा था कि देंसर उट बोटेज रिए तो बेंट किदर होगी रहर तो by parallel boundaries so we can directly apply is Snell's law in the first medium and in the last medium or any other medium in between because mu sine i will be constant for such case next film आगे बढ़ते हैं Snell's law से next point आएका फिर image image formation in plane surface the refraction image formation in plain surface refraction your refraction at plain surface take and suppose it is a medium boundary so this is medium boundary medium boundary के पर हम कोई भी लाइन अगर द्रॉ करते हैं perpendicular to medium boundary so this line can act as principal axis any line perpendicular to medium boundary can act as principal axis okay on one side there is a medium one and on the other side medium two medium one and medium two two different media media with different refractive indexes okay and suppose there is an object there is an object point object oh in medium one and we have an observer looking at the object from medium two means observer is in medium two and the object is in medium one is in medium one this is a example this is suppose suppose you have a tank filled with water and there is a coin lying at the bottom of the tank and when you look to look at the coin from the air side so what is the apparent distance of coin this is because of plane surface refraction and that plane surface refraction is happening at water air boundary this is water air boundary so this this is the same type of reflection which we are deriving the object is in one medium and observer in another medium so what we will do हम इसे हां से एक light ray बनाते हैं suppose this is the light ray incident ray कोई भी एक लाइट रिपना लिए और इसनल स्टॉ लगाने के लिए हमको यहां पर नॉर्मल ड्रॉ करना पड़ेगा तो सपोस्पोज इस इस दी नॉर्मल तो क्या यह वाला जो एंगल है क्या यह एंगल ऑफ इंसिदेंस होगा जो वह एंड डिपेंडिंग ओन वन और मीडियम टू डिपेंडिंग ओन मीडियम वन मीडियम टू में से कौन डेंसर रहा है इस लाइट रे में बेंड अवे फ्रॉम और इतने में टूर्ट्स दी नॉर्मल डिपेंडिंग ओन दी वैल्यूज ऑफ मुवन एंड वीडू बट फॉर तो ताइम बींग अम इ एंगल मस्ट भी आर एंगल ओफ रिफ्रेक्शन और ध्यान से देखना एक लाइट रे वन लाइट रे एक लाइट रे तो प्रिंसिपल एक्सिस खुद हो जाएगी क्योंकि जो लाइट नॉर्मल के लॉंग जाएगी तो उसका डेविएशन नहीं होगा इट गोज अन्डेविएटेड इट गोज अन्डेविएटेड ठीक है ना और एक लाइट रे हमने और ले लिए तो यह वाली जो लाइट रे बनाई ना जो अलॉंग प्रिंसिपल एक सब्सक्राइब तो अगरम इसमें आई की जगे जीरो रखेंगे तो क्या और भी जीरो आएगा ना तो दिस प्रिंसिपल एक्सिस इस वन अफ दी टूरेज एंड दी अदर वन यह वाली रहे हो गई तो यह दोनों रेज जो हैं यह रियल ऑप्जेक्ट से आ रही है और आफ इफ समवन इस लुकिंग फ्रम दी मीडियम टू साइड तो अगर हम यहां से देख रहे है ना इस साइट से तो हमको इमेज यहां पर नज़र आएगी आई पॉइंट पे तो तुम देख रहे हो कि वही यह वाला डेंसर होगा तभी यह थोड़ा सा पास आ गया वही सेम टै आक हो जाएगा हो बोलिए यह लाइन है और यह पाट कर रही है तो यह एंगल और यह इंगल इकोल होगा ला चिश्.: acum आप यहां पर देखो अकर आम इस लिस को अप्लाइ करते हैं यहां अइस इकल टो म्यू व्यू च mm और यहां पर एक approximation रहेगा approximation रहेगा की फोर पैरा एक्जियल रेज किनको बोलेंगे पैरा एक्जियल रेज उनको बोलेंगे जिनके लिए आई और आर की जो वैल्यूस है वह वैरि स्मॉल हो ठीक है अच्छा एक approximation और बोलते हैं कि अगर आई और है तो sin i can be written as equal to 10 i and 10 i आप ध्यान से देखो इस triangle में इस triangle में 10 i की value क्या बनेगी तो इस triangle में 10 i की value बनेगी MP upon OP similarly अगर हम sign r की value लिखेंगे तो sign r is equal to 10 r and 10 r becomes MP upon IP तो यह दोनों value उठाकी अगर हम इसमें रख दे एक्वेशन नंबर वन में तो देखें हमको क्या मिलेगा म्यूवन अपॉन ओपी इस इकल टू म्यूटू अपॉन आई-पी ठीक है ना और साइन कन्वेंशन वाला बात जो हम लोगों ने पढ़ रखिए वह अप्लाई करें डारेक्शन ऑफ इंसीडेंट इस टेकन ऐस पॉजिटिव तो यू का वैली होगा माइनस ओपी और वी का वैली होगा माइनस आई-पी तो यह फॉर्मुला अगर हम यू और वी में डिराइव करेंगे तो यह आजाएगा मूवन अपॉन अपॉन यू इस इकल टू मूटू अपॉन वी तो यह एक बेसिक एक एक्स्प्रेशन है जो आप ध्यान रख सकते हो ठीके ना अगेन प्रूफ इस नॉट सो इंपॉर्टेंट है बट यह फॉर्मुला आगे हमें यूज करना तो यह ध्यान से देखो नोट करिए यह तक करेंगे कौन सा पॉइंट बेटा इस अपने इंजिदें ट्रेशन में लिए डाइगराम में एक रे तो यह वाली हो गई ना प्रिंसिपल एक्सेस क्योंकि यह 90 डिग्री एंगल है ना तो इसके लिए आई की वैल्यू जीरो है तो आर भी जीरो होगा तो एक लाइट रे तो सीधे सीधे निकल जाएगी दूसरी वाली जो लाइट रे है इट में बेंड टुवर्ड्स दी नॉर्मल और अवे फ्रॉम दी नॉर्मल डिपेंडिंग ऑन म्यूवन एंड म्यूटू में से कौन बड़ा है तो अभी मैंने कोई भी एक केस ले लिया है ठीक है ना अब्जेक्ट रियल है और जो इमेज आई है यह कैसी है वर्चुल है कि अब करता थांक्यू कि प्लेन सर्फिस रिफ्रेक्शन में हमको यह फॉर्मूला देखना है कि इसको मैं अप्लाई कैसे करेंगे डिफरेंट केसे में तो नीचे नोट करके हम लोग लिख सकते हैं वन बाई वन कि पहले केस में है विन अब्जेक्ट कि इन अब्जेक्ट कि इन कि डेंसर मीडियम कि एंड ऑब्जर्वर कि इन कि रेर मीडियम कि यानि यह वही कि एक्जामपल हो गया विए लुकिंग अट बॉटम ऑफ टैंक फिल्ड विद वाटर अब्जेक्ट इंदेंसर मीडियम एंड ऑब्जर्वर इन रेर मीडियम तो डाइग्राम तो रे डाइग्राम में कन्फूजन बिल्कुल नहीं होना चाहिए क्यों कि रे डाइग्राम जो भी हम बना रहे हैं यह में स्नेल्स लॉक को अप्लाई करते हुए बना रहे हैं तो इसमें तो कोई कॉंसेट लगी नहीं रहा है सिर्फ और सिर्फ लॉ लग रहा है तो अब ऐसे बताओ कि सपोज यह टैंक हो गया टैंक फिल्ड विद वाटर सपोज यह टैंक है टैंक फिल्ड विद वाटर और टैंक के बॉटम पर हमने एक पॉइंट ले लिया पॉइंट ओ सपोज डेप्थ ऑफ टैंक इस डी अब जड़ा यह बताओ सिधा सिधा मैं जो बात पूछ रहा हूं कि अगर लाइट रे इंसिडेंट हो रही है ऑब्जेक्ट से निकल रही है ज्यान से देखो और किदर की तरफ जा रही है बाहर एर में जा तो बताओ कि यह लाइट रेजब बाहर जाएगी तो यह किदर की दरफ बेंड होगी अवे फ्रॉम नॉर्मल और टूर्ट दी नॉर्मल मतलब यह सीधे जा रही है जो यह तो इसका जो इमेज बनेगा न यह थोड़ा सा अपने आप ही उपर बन जाएगा तो रे डाइग्राम हमें हमें कुछ याद नहीं करना है रे डाइग्राम हमको अपने कॉंसेट सही बनाना है जो लौ है उसके हिसाफ से बनाना है तो यह समझ में आ गया ना कि इमेज उपर क्यों बन रही है यह समझ में आ आएगा और म्यूटू की जगे वन आएगा और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस की जगे हम लोग लिखेंगे माइनस डी ऑब्जेक्ट कितने डिस्टेंस पे यहां से डी डिस्टेंस पे ना रियल ऑब्जेक्ट है तो माइनस डी रखेंगे तो आप यहां से यह सारी वैल्यू रख तो आप याद यह रखो निकाल तो लिया हम लोगों ने कैसे निकाला बट याद आपको यह रखना है कि apparent depth is equal to apparent depth is equal to क्या लिखेंगे रियल डेप्थ रियल डेप्थ divided by refractive index मतलब तुमको यह तो याद ही रहेगा ना कि अगर हम जब तो उसका जो बेस है वो slightly उपर होता है तो बस यह ध्यानकों कि कितना डिस्टेंस पर होगा तो उसका जो डिस्टेंस होता है वोता है डी अपॉन म्यू याद रहेगा गो लिए अधि अपॉन म्यूं कि लेखो नोट करिये कर दो यह हो यह दो आइवा रहेगा तो उसका जब झाल झाल लिकें पताई यह है तो इस तेमिलरली इफ देर आर इफ देर आर मुल्टिपल लेर्स ओफ दिफ्रेंट लिक्विड सिमिलरली इफ देर आर मुल्टिपल लेर्स ओफ डिफ्रेंट लिक्विड्स सपोज सपोज अलग अलग लिक्विड है एक लिक्विड है म्यू वन एक लिक्विड है म्यू टू एक लिक्विड है म्यू थ्री यह म्यू वन है यह म्यू टू है यह म्यू थ्री है ठीक है और इन तीनों के विट्थ भी हमको दिये हुए है कौन कितनी विट्थ में है तो सपोज यह डीवन में है यह डीटू में है यह डीट्री में है तो जरा इस केस में बताओगे कि जब हम इधर से देखेंगे तो वाट वुट बी दी एपरेंट डेप्थ वाइल लुकिंग फ्रम दी आउटसाइ विट इस एएर हां कि वह बहुए है एपरेंट डेप्थ इस केस में क्या बनेगी तो तो एपरेंट डेप्थ की वैल्यू हर एक के लिए इंड्यू जली देखो अगर केवल अकेला यह होता तो कितनी एपरेंट डेप्थ होती तो इसी तरह से दूसरे वाले का लिखेंगे तो जाएगा डी टू अपॉन म्यू टू और इसी तरह से थर्ड वाल इका लिखेंगे तो डी थ्री अपॉन म्यू थ्री कि तो जितने भी लिक्विट्स होंगे हर एक की वज़े से जो एपरेंट डेप्थ होगा उसको हम एड़ अप करते जाएंगे अधाये क्लियरी पॉइंट अधाये क्लियरी पॉइंट कि अधाये क्या है एक पॉंइंस में लेक देना कि इन ओल केसे जो अब्सर्वर है इस लुकिंग अज़क्ट अब्जेक्ट अब्सर्वर है इसलोगें अब्जेक्ट अबश्च अब्जेक्ट सब्सक्राइब पा nice are today eyes are present near normal the camera near normal so that the race are rays are paraxial so that rays our paraxial कि यह थे ना क्योंकि पैरा एक्जियल के लिए ही वह फॉर्मूला एप्लीकेबल है डिराई भी हमने पैरा एक्जियल के लिए किया है कि आज हुआ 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 है कि आज हुआ है डिरिद ये लिए लूग कि अज्ट ओंध री तर मेलिए लिए से कि दो अजरी ओंध लिए कि अजिए कि विए शॉब इस बार्ट प्रट बेंसे मीडियम नो एक्लियन object is in rarer medium and observer and observer in denser medium when object is in rarer medium and observer in denser medium let's say there is a pool and there is a fish and this fish is looking outside and while looking outside there is a bird at point oh and this bird is at a height h above the water surface so either refractive index one ho gya either refractive index mu ho gya this time fish is observer and object is in rarer medium object is in air object means suppose there is a bird so abhyaan bhi batao ki jom light ray draw karenge suppose this is the light rays so this is the light rays jambi e air to water jayengi to yee kithar ki taraf bend hoongi away from normal or towards the normal yeah towards the normal hoongi or dhekna dhyan se jambi towards the normal hoongi line thudha me or lensi banana padega hmmm to jambi towards the normal hoongi mhm to kya is tahrhe ki situation आएगी huh huh bethaya be a थोड़ा साही bend किया है क्योंकि ज्यादा बेंड कर देंगे तो और पीछे बड़ा टाइराम हो जाएगा ठीके ना बोलिए अधि अधिम्यराम क्लियर है नहीं सबसे पहले ही बताऊ और इसको बैक्ट्रेस करेंगे तो यह पॉइंट पर हमें इमेज मिलेगा त्यान से देखिए तो इस बार आप देखोगे अब यह सिचुएशन भाई हम लोगे साथ तो होगी नहीं तो नहीं उसको प्रैक्टिकली फील करने के लिए पूल के अंदर जाना पड़ेगा और इसको अगर हम रखें तो म्यू 1 अपॉन यू इस इक्वल टू म्यू 2 अपॉन वी तो यहां से वी की वैल्यू माइनस म्यू टाइम्स एच आ रही है यानि यह जो डिस्टेंस है इंक्रीज होके म्यू टाइम्स बढ़ जा रही है तो इसको हम लोग ऐसे याद रखेंग है कि apparent height apparent height is equal to इसको हम लोग बोलेंगे actual height actual height and multiplied by refractive index actual height multiplied by refractive index तो एक्चली ना ध्यान दो ही बाते रखनी है या तो म्यू से division हो रहा है या म्यू से multiply हो रहा है अब कब division हो रहा है कम multiply हो रहा है इसको आप एक बार चाहो तो ध्यान रखो बाकि अगर भूल जाओ अगर in case भूल जाओ तो रे डाइग्राम बना के आप तुरण निकाल भी सकते हो कि distance बढ़ रहा है कि distance कम हो रहा है बताइए कि अपर का रिजल्ट प्रक्रेशल्ट यह था कि अपरेंट डेप्थ इस इकोल टू अपरेंट डेप्थ इस इकोल टू रियल डेप्थ विच वोज दी एंड डिवाइड़ेड़ बाइड वाइंव से बढ़ा है ना तो डिवाइड करेंगे तो क्वांटिटी कम हो जाएगी और मल्टिप्लाइ करेंगे तो क्वांटिटी बढ़ जाएगी है ना कि दो ही केस हैं तो ज्यादा कन्फिजन नहीं है को लिए देखो नोट कर लो कुछ डाउट है पूछिए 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 झाल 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 इके बताइए इके बताइए झाल next point is next point is refraction refraction through plane glass slab my fraction through plane glass slab what is a glass slab to glass slab I think class lab is simply a rectangular block made of glass तो सपोज इसका रिफ्राइक्टिव इंडेक्स रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है और एक बात जरह मुझे यह बताओकि इसमें कि जब लाइट रहे इस ग्लास लैप को क्रॉस करेगी कैसे भी करेगी क्रॉस तो कितनी बार रिफ्रेक्शन होगा क्यों बैग कि ओए फ्रेक्शन कितनी बार होगा Regarding onze你的 दो बार का रिफ्रेक्शनित क्योंकि इसकोर इदर दर की तरफ बाहर इदर एर और NetflixG पहला जब्रेएट्चिन फिरस्ट्रेट्ट्ट्य करेंगे करेंगे पर्सट फॉल लिट आज्यूम अनिजी एंचिरेंट ग्याइटा टिन त्रेह देटंगे जो एंग्या मुङ एंचिकलेंगे तो बताई भाई यह किदर कि तरफ बेंड होगे तुवर्ट्स और अवे it will bend towards normal or away from normal the rays going from air into glass it will bend towards the normal it will bend towards the normal and the angle of refraction will be lesser than the angle of incidence so it will again fall on the second surface and जब यह second surface पर फॉल होगी तो यह वाला normal और यह वाला normal parallel है तो यह एंगल और यह एंगल भी इक्वल होंगे तो यह वाला रे बाहर निकलेगी when it comes out तो इसका बाहर एंगल कितना बन रहा होगा यह वाला एंगल कितना होगा इस रे को हम लोग बोलते हैं this is called emergent ray when a ray goes inside a plane glass slab or prism or lens and when it finally comes out in air it is known as emergent ray incident ray and emergent ray तो कोई बताएगा वोट यह वाला एंगल कितना होगा आई यह वाला एंगल आई होगा कैसे बताया बाई कि आई होगा चाहिए यह प्वाइड ऑगा आई से जाधा होगा कैसे बताएंगे मैं तो सिर्फ यह पूच रहा हूं अब यह बताएगे इस इस पॉइंट पर फरस्ट रिफ्रेक्शन पे आप एक्वेशन क्या इन्टो साइननाई इस एकल टू म्यू साइनार बनेगा ना हा핫 रिफ्रेक्षण क्या O trim reflection पर एक्वेशन बनाओगे म्यू इन्टो साइनार और साइनद तू वन इन तू साइन आई डेस्ळ अब ये वाली इक्वेशन और ये वाली यानि फाइनली जो यह इमर्जेंट रहे है यह इंसीडेंट रहे के पैरलल होगी यह वाली और यह वाली रहे एक्जेक्टली पैरलल होंगी क्यों ऐसा हुआ वाइट अगर बाहर एंगल 60 अंदर 30 तो अगर अंदर 30 यह तो बाहर 60 होगा विकोज आई और आर हमेशा पेर में एक्जिस्ट करेंगे ला इनका रेशियो कॉंस्टेंट है विच इस मू तो अगर बाहर आ यह अंदर आ रहें तो अगर अंदर आ रहें तो बाहर आई हो गया अधर रिवर्स इसनल्स लोगे एक तरह से अधर आपोसिट डिरेक्शन में लगा रहें और यह तो यहां पर पहला इंपोर्टेंट पॉइंट यह आया कि फॉर अप्लेंग्लास लैब फॉर अप्लेंग्लास लैब इमर्जेंट रे इमर्जेंट रे इज ऑल्वेज क्या बोलेंगे पैरलल टू पैरलल टू दी इंसीडेंट रे इमर्जेंट रे ओल्वेज पैरलल टू दी इंसीडेंट रे ठीक अब यह बताओ कि पैरलल तो है ठीक बात है यह तो सौन में आ गया बट यह बताओ क्या यह अपने रास्ते से थोड़ा सा डेवियेट तो हो गई ना शिफ्ट हो गई थोड़ा सा यह नहीं हुई पैरलल तो है बट क्या यह अपने रास्ते से थोड़ा शिफ्ट हो गई कि नहीं हो गई इधर जा रही थी और इधर जाने लगी so there is some shifting दिख रही है shifting और यह वाली जो shifting है ना this shifting this is called this is denoted by Delta Y and this Delta V is called लेटरल शिफ्ट दिस डेल्टा वाई इस कॉल्ड लेटरल शिफ्ट और यह लेटरल शिफ्ट हमको कई बार निकालनी होती है वही कैसे निकालेंगे तो पहले तो एक स्नेल्स लो का स्नेल्स लो का एक्वेशन क्या बनेगा वन इन्टू साइन आई इस इकोल टू मिव इन्टू साइन आर लेट उस पॉलिट इक्वेशन नमबर वन अब यह डेल्टा वाई कैसे निकालेंगे देखना जरा ध्यान से इसके लिए हम क्या करते हैं यहां से यहां एक पर्पेंडिकुलर करते हैं देखना पॉइंट एह है पॉइंट भी है और यह पर्पेंडिकुलर ड्रॉप किया पॉइंट सी हम वीव नीद तो फाइंड दिस्टेंस ऐसी और यह वाली जो लाइन है इसको आगे बढ़ाते हैं देको and suppose this line is intersecting at point D so this is also 90 degree अच्छा BD distance this distance ये वाला distance क्या T के एक्वल है this distance is T तो ये वाला जो triangle है देखना द्यान से triangle A B D triangle A B D we can write cos R is equal to T upon A B AB की value कितनी आ जाएगी AB की value हो जाएगी T upon cos R और इसके बाद देखो द्यान से ये वाला triangle triangle ABC तो triangle ABC triangle ABC में मैं थोड़ा और बड़ा करता हूँ और ज़रा ध्यान से ये बताओगे कि ये वाला angle कितना होगा ये वाला एंगल कि अ है कि बताईए carefully देखके है कि ये एंगल कितना होगा है ये वाली जो लाइन है ये वाली जो लाइन है और ये जो लाइन है ये पूरा एंगल आई है तो क्या ये बोल सकते हैं ये पूरा एंगल भी आई होगा और ये आर है तो ये बचा हुआ कितना होगा ये पूरा एंगल आई है इतना इसमें से आ रहे है तो ये बचा हुआ कितना एंगल होगा ऑढ़ा है कि एक ये एंगल आई – your the repeatAT में को अब इसकी बार खोटना होगा तो ट्रेंगल ए बच आप को ट्रेंगल एबीचे में को सफाइंड करने है और ये वाला एंगल भी फाइंड होगा है तो ट्रेंगल एबीजि कंसए में Sine of I minus R can be written as A C upon AB तो A C equal to क्या जाएगा, A C equal to A B sin I minus R और A C कोई तुम लोग डेल्टा वाई बोल रहे हैं तो डेल्टा वाई is equal to A B की वैलू रख देते हैं T sin I minus R upon cos R देखो यहीं हमको find करना था what is lateral shift लेटरल शिफ्ट का एक फॉर्मूला आ गया अगें प्रूफ इस नॉट नेसेसरी बट फॉर्मूला याद रखना है ik एक यह वर पॉइंट इसमें निकाल सकते हैं में पूट सकता है सम्ताइम्स इंतांव के एसलाइफ्ष। टाइम टेकन बाइफ डाइट रेइफ कुक्रॉस म के गभ़ाज स्लैब के कि डाइम टेकन बाई लाइच रेए तूपक्रॉस दी गलास्फ लव है पर टाइम टेकन तो बताओ कि लाइट रिंडेशं कितना ट्राफल किया ग्लास ने अंदर ग्लासंटे अंदर हम्च के नदर विंडिक्त दे воगप ट्हे। इन ग्ला स्लय है को ऐसी दिस्टेंश विछ लाइट rights ट्रावल इनसाई दी ग्लास को एबी इस्टेंश हम और एक important point जब ये light air में थी तो इसका speed C था लेकिन जब ये glass में गई तो इसका बढ़ जायेगा बढ़ जाएगा कम हो जाएगा कम हो जाएगा आज ये distance है a b और speed aí c up on you तो how much time time कैसे निकालेंगे तो time हो जाएगा distance a.b upon speed ॏ डिस्टेंस एब हम लोग पहले निकाल चुके हैं कितना है distance a.b mt upon फॉर सार को सार एंड वह्टडिज इस्पीड स्पीड इस C upon म्यू तो देखिए टाइम कितना आ गया टाइम आ जाएगा म्यू टी अपॉन सी इंटू कॉसार तो यह टाइम भी आप याद रख सकते हो स्मॉल टी क्या है सी क्या है इन सब यह मालूम है ना जो नहीं मालूम है लिख लेना पूछ लेना मतलब ऐस्मालिव अधिए इस्मालिव इस्वी अधिए लिए इस्मू ब एक लिए कि नूट कर ये कि नूट कर दो कि नूट कर दो कि नूट कर दो हुआ है कि विद आउट आगे बड़े है टाइम टेकन एंड लैटरल शिफ्ट दो बातें यहां पर हुई है कि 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 एक बात पता हुए छोटी सी बात पूछ था हूं the time taken by light ray to cross the slab to cross the slab will be की मिनिममं क्याइब क्वेन बताओ क्या होना चाहिए क्या फिल करना चाहिए Shop LAUGHTER लगे उसके लिए पताइए कॉसर is equal to one पॉसर इस इकल तो वन एंड कॉसर कॉन डिसाइड करेगा आई तो आई क्या होना चाहिए वट शुट भी आई 00 when एंगल ओफ इंसिदेंस इस जीरो ठीके ना वन एंगल ओफ इंसिदेंस इस जीरो और इसको ऐसे बोलते हैं वी अल्सो नोन इस नोन इन इस एस नॉर्मल इंसिदेंस तेके ना और इसी में में एक पॉइंट और नोट करेंगे इसी ग्लास स्लैब में कि शिफ्टिंग ऑफ अब्जेक्ट वाइल सीन थ्रूव बाइल स्लैब ना कि वे हम एंगल कि वेजल सीन थ्रूव राओ रवा प्रेस को आख !! कि शुरूवो भ्त ओं, यूजू व्त बाइल से ल कर अका कि लेएल ग्यचलặt कि वेओ. surface of glass slab and object o is real object on principal axis so यह बोलो जरह बता हो जरह यहां से एक लाइट रहे अगर इधर जाएगी ठीक है तो यह इधर की तरफ बेंड होगी तो वर्ट्स नॉर्मल के बाद अगें जब यह बाहर निकले की तो क्या यह अवे फ्रम नॉर्मल जाएगी और यह वाली लाइट और यह वाले लाइट क्या डेफिनेटली पैरलल होगी तो अगर हम इसको बैक ट्रेस करते हैं कौन किसको यह जो निकल गई आगे तो द्यान से देखो तो तो क्या यह आपजिट का यहां पर आएक इमेज आई बन रहा है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है है बताइए एक और लाइट रे चाहां तो ड्रॉ कर देते हैं इस तरह से इधर बेंड होगी और फिर हम इसको बैक ट्रेस करेंगे तो यह इस पॉइंट पर आके मिल रही है देखिए तो अगर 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 इफ आप्जर्वर इस प्रिजेंट अन दिस साइड तो इस ऑप्जेर को अबजिट कहा नजर आएगा ओप या फिर आई पे क्यों वही अप अधिर आए गा या ऑई पर नजर आएगा तो इसको लोग बोलते हैं this distance this distance is called shifting मतलब क्या होगा कि every time object will shift by some distance delta x और यह जो delta x का value आएगा यह भी आप याद रखो again प्रूफ ज्यादा है नहीं इंपोर्टेंट यह delta x का value कितना होगा तो दिस डेल्टा x is equal to t1-1 upon mu t1-1 upon mu this is the shifting delta x को क्या बोलते हैं shifting of object this slap की वजे से यह shift हो जाएगा it appears to shift by some certain distance and this distance is t1-1 upon mu again ध्यान अखना कि this is applicable only for only for considering only for paraxial rays इससे पिछली वाली जो heading हम लोगो ने की ना इसमें पैराइक्जियल नहीं भी होगा तो चलेगा क्योंकि साइन आई साइन आर की value आ जाएगी ना बट इस case में आई और आर स्मॉल होने चाहिए इस एप्लिकेबल अनली फॉर पैराइक्जियल रेस ईडिक एड़ाइक्जियल रेस गिंग एक है यह जो इमेज है यह कैसा इमेज है सुरे अले में तो interaction वर्चुल है और अगर मैं कहूं कि सब्सक्राइब यहीं डाइग्राउम पॉपी पेस्ट कर ले रहा हूं और देखना जरा हूं कि मैंने क्या किया इस डाइग्राम को है कि यहां से देखना एक्जैक्ट्री सेम डाइग्राम है एक्जैक्ली सेम डाइग्राम है सब्सक्राइब अब्जेक्ट इस वर्चुल यह जो इंसीडेंट रेज यह इंसीडेंट रेज कहां पर मीट हो रही है इस इंसीडेंट रेजर सब्सक्राइब इस पॉइंट इस पॉइंट इस पॉइंट इस पॉइंट इस पॉइंट इस इमिज तो जड़ा बताओ कि इस केसमें ऑब्जेट कैसा है इस पॉइंट इस पॉइंट इस पॉइंट कैसा है वर्चुल और इमेज कैसा है रियल बट अगेन जो शिफ्टिंग है शिफ्टिंग की वैल्यू अभी भी डेल्टा एक्स है एक्चुली दोनों डाइग्राम सेम है डिफरेंट है क्या भूलिए इसमें अगर आपको दिहार रखना हो कि बई शिफ्टिंग किदर हो रही है तो उसको यह दिहार रखने का असान तरीका क्या है इसमें एक लाइन लिख लो आप डाट शिफ्टिंग कि shipping जो गुंगोई कर गर्स इन दी डिरेक्श नोब रिषिफ नोब कर्स इन दी डरेक्शन ओ इंसिडेंट डवी ड्यस जिफ्टि अल्वेज एक्रस इन दी डाटरेक्शन अपिंचिडेंट रेज these are the incident rays in this direction डिल्टा एक्स का जो एरो है देखो मैच हो रहा है इस्टा इसका जो एरो है मैच हो रहा है इससे यही देखना बस पास आएगा यह दूर जाएगा वो हमें यही बताएगी यह लाइन को नोट करीये बताइए कोई डाउट है तो झाल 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 कि मैं कुछ कुछन्स दे रहा हूं तर यह सौल जो भी आज पढ़ा है उसी के उपर हैं कि देखें कुछन आपके सामने हैं ठीक है आज झाल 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 ऐसका केरेस्में, एटन्क इस फिल्द विद वाट अ अफ हैप्टो फ। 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 व। इप्टो इस धप्ति अप्सुट असड़्य। the bottom of the tank measured by a microscope to be 9.4. So this is apparent depth and this is the actual depth. So what is refractive index of water? So we can write directly as that apparent depth is equal to actual depth upon mu. This may value of the apparent depth is 9.4 is equal to actual depth upon mu. So what is mu water? Mu water? 12.5 upon 9.4. Then get a if water is replaced by a refractive index 1.63 up to the same height, then what will be the apparent depth. So this is part A and part B apparent depth is equal to actual depth upon refractive index of oil. So actual depth is 12.5 and refractive index of oil is 1.63. लेकिक्षी कैलकुलेट करी क्या आएगा? अगर एक आएगा? लेक्षेवन पोईंट्सिक्सिक्स एक पास्ट वाला शायद आया होगा 1.33 ना वो तो वही 4 बाइट्री आएगा और यह 12.5 divided by 1.63 तो यहारा है 7.66 सेंटिमेटर I hope everybody has attempted. तौल वो गया ना सबका? नेक्स तेखना? नेक्स कोशिन आएगा उड़ियं झाल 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 तुर जाल प्रत्व यह आप्टम यह appears to rise by 0.2 meter so suppose this is the mark and this is the image if mark is at a distance d then the apparent depth at which it appears is d by mu so this is the distance by which it gets shifted or interestingly this distance is also d minus d by mu which is same as glass slab so d 1 minus 1 upon mu is equal to 0.2 and d is given to the 21 minus 1 upon mu is equal to 0.2 and we have to take care of 0.9 is equal to 1 upon mu so we have to make a value oh is it not a guy is one point one one is it देखिए तेखिए ना कि अधिए ना कि अधिए ने लेक्स देखिए यह यह कर पाया थे नहीं कर पायते क्यों बई कर पायते हैं यह नहीं कर पायते हैं अभी समझ में आया क्या प्रॉब्लम थे एपीर्स टूराइज एपीर्स टूराइज ठीक है ना है थे मैं दूसरा मैंधेट से किया था आंप से माथा दूसरा में लगाए जरा बताओ मलब वह इसने प्रॉंट टू कर आई दूए हाँ एक बात है सब्सक्राइब एक बात है सब्सक्राइब करेक्ट यह करने की दरुंस होतीं ती आप आपन मिउ एप अपरेंट होगा और एंप वाला टू-1 पॉइंट ओन बनेक्स्वारा ब्टाइए झाल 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 second and other English man the bottom container the bottom of container is made of glass which is four centimeter thick and it also contains two immiscible liquids a and b up to a depth of six centimeter and eight centimeter what is the shift of a scratch on the on the outer surface of the glass means actually there are three layers one layer is that of glass one layer is that of glass which is four centimeter thick and the other two layers are two different liquids liquid a and liquid b liquid a is four centimeter no six centimeter and liquid b is eight centimeter refractive index of a is 1.4 and that of b is 1.3 and for glass it is 1.5 so what is the shift what is the shift in the position of an object when viewed from upside down hmm so kya bolenghi is my direct bolsa kya apparent shift is equal to d1 upon me one plus d2 upon me two plus d3 upon me three will you to d1 upon me one over four upon one point five plus six upon one point four plus eight upon one point three यह वैलियो आपको find out तो shifting कि वैली होगी तोटल एट ब्लस शिक्स प्लस फोर एंड माइनस दी अपरेंट डेप्स कि बूलिए कि इतना आता है आंसर इसक्राइब पॉर अपॉन पोईंट । फाइव पॉक्प शिक्स अपॉन पॉन-पॉन-पॉंट-फोर प्लस एट अपॉन-पॉन-पॉन-पॉन-पॉन-पॉन-प्यू-त्री टो यह व्यालिव आती है 13.1 13.1 cm and 8 plus 6 14 18 में से माइनस कर दे तो यह 4.89 के आसपास आता है आंसर हुलिए आया समझ में या नहीं करना है कोई भी उससे फरक नहीं पड़ेगा अंसर में ग्लास का ग्लास वैसल है तो बॉटम ग्लास ले लिया है बाकि इन दोनों को कोई भी उपर नीचे कर दो फरक नहीं पड़ेगा ना इसमें कि इसलिए उसने दिया भी नहीं है यह बात अगर इस चीज का फरक पड़ रहा होता तो वह बताता कि पहले किसको लेना है कि इस बात से फरक नहीं पड़ेगा ना इसको इधर कर दें इसको इधर कर दें तो हुँआ है ठीक है ना कि देखें एक और कुछिन टराइ करिए मैं अधिए कि झाल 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 4.5 cm and what is the real distance of bubble because suppose the bubble is at 0.0 suppose the bubble is at 0.0 and the distance of bubble from one side is x to from the other side the actual distance is 4.5 minus x and refractive index of glasses suppose mu so if we look at the apparent depth what is the apparent depth is equal to real depth upon mu and this value is given as 2 cm or other either side right side say so apparent depth is equal to real depth upon mu and this value is given as 1 cm so we have actually two equations and we need to find x and we can also find the refractive index calculation करिए जरा क्या आएगा आएगा भाई 4.5 upon mu minus x upon mu is equal to 1 and x upon mu is 2 to 4.5 upon mu minus 2 is equal to 1 and x upon mu is equal to 3 तो यहां से x का वैली वाजाएगा 3 cm that means the bubble is at a distance 3 cm from one phase and 1.5 cm from the other phase अएगा जरा कर वाज़ा बोशे जाएगा लुफेशगा झाली जारा कर वाज़ाशा झाली जाएगा भाईगा इस कि पोलिए अखिम इब यह को दिस वोज और अज़ वह प्लेन सर्केस्ट रफिस रफैक्षिंट इंड स्नेल्स लॉओ बैन सर्फिस रफैक्षिंट अड अलॉंग विद ग्लास लब इतना पाइड हो गया है तो इसके बाद नेक्स टरन पे में को टोटल इंटर्णल रिफ्लेक्शिन इस्टडी झाल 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 झाल